हेलो दोस्तों, welcome to my channel, welcome to your channel creative handmade hub. तो ये मेरा बहुत पुराना चार्जर है जिसको मैंने पहले DIY किया था, जो कि आप अभी देख रहे हो इस पर, बट ये काफ़ी गंदा हो गया था तो मैंने सोचा वापस इसको क्यों ना नया बनाया जाए। तो masking tape लेके दोनों साइड कवर कर दिया है मैंने और अब आकांक्षा ब्रांड का acrylic colour यूज़ कर रही हूँ। दो कलर्स का यूज़ करके मर्जिंग कर रही हूँ दोनों को। पहला जो शेड यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लाइट पिंक है और दूसरा ब्रिलियंट पर्पल शेड है। दोनों शेड्स को हाफ हाफ अडेप्टर में डाल लेंगे और फिर मिक्स करेंगे, इवन करेंगे। तो इवन करने के लिए पेंट ब्रश का यूज़ नहीं करना है क्योंकि उससे ब्रश स्ट्रोक्स आएंगे और कलर भी इवनली स्प्रेड नहीं होगा। इसलिए स्पंज का यूज़ करना है। अब स्पंज का एक साइड मैंने यूज़ किया है पर्पल कलर को इवन करने के लिए और दूसरे साइड का यूज़ कर रही हूँ पिंक कलर को इवन करने के लिए। आप दोनों को थोड़ा सा लेफ़्ट राइट डैप करके इवन कर लेंगे और कलर बहुत ही अच्छे से इस तरह से मर्ज हो जाएगा। चारों साइड चार्जर पे सेम चीज़ रिपीट करना है और कलर को मर्ज कर लेना है। जब तक मैं बाकी साइड्स पे कलर कर रही हूँ, जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के और भी बहुत सारे DIY video देखने के लिए। और ये जो पहले ग्रीन वाला DIY है चार्जर पे ऑलरेडी, इसका वीडियो भी मैंने पहले अपने चैनल पे शेयर किया था, उसकी लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे रही हूँ, आप वहाँ से वो भी देख सकते हैं और उस तरह से भी पेंट कर सकते हैं। कलर अच्छे से मर्ज हो गया है। अब हम इसे अच्छे से ड्राई होने देंगे। मैंने तो स्विच बोर्ड पे ही लगा के ओवरनाइट ड्राई होने दिया है अच्छे से। ये देखिए कलर एकदम अच्छे से ड्राई हो गए हैं। टेप जो हमने लगाया था उससे ऊपर और नीचे के साइड्स भी एकदम क्लीन है। इसलिए टेप ज़रूर लगाइएगा जहाँ पे आपको कलर नहीं चाहिए है। अब हम वार्निश करेंगे। वार्निश के लिए आकांक्षा ब्रांड का वार्निश यूज़ कर रही हूँ। इस वार्निश ने कलर को अडेप्टर पे काफ़ी अच्छे से सील किया है। So must use this varnish. As ये वाटर बेस्ड वार्निश है, इसलिए हमने 5 पार्ट्स वार्निश पे 1 पार्ट वाटर मिक्स करके फिर यूज़ किया है। बस सिंपली ब्रश से वार्निश को अप्लाई कर लेना है चारों साइड्स पे और ड्राई हो जाने देना है। ड्राइंग टाइम 15 से 20 मिनट बस है। मुझे अपने चार्जर पे एकदम सिंपल सा लुक देना था, इसलिए मैं 3D outliner का यूज़ करके एकदम सिंपल सा पैटर्न क्रिएट कर रही हूँ पेटल का। फेविक्रिल का 3D outliner use कर रही हूँ। और आपको अगर हैवी लुक देना है तो आप इसी पे थोड़ा सा और फिल कर सकते हो और डिटेल्ड वर्क कर सकते हैं। 3D outliner का ही यूज़ करके भी कर सकते हैं।
फॉर एग्ज़ाम्पल आप चाहो तो इसमें वर्ली आर्ट का पूरा पैटर्न क्रिएट कर लो या मधुबनी आर्ट के पैटर्न्स क्रिएट कर लो और फिल कर लो, थोड़ा हैवी लुक दे लो। 3D outliner अगर अवेलेबल नहीं हो पा रहा है या इस तरह से स्मूथ वर्क और डिटेल्ड वर्क इस 3D outliner से आप नहीं कर पा रहे हैं तो ज़ीरो साइज़ के ब्रश का यूज़ करके वाइट एक्रेलिक कलर से भी आप पेंट कर सकते हैं इसके ऊपर पैटर्न्स। जो भी पैटर्न्स आप बना रहे हो उसको पेंट कर लीजिए इसके ऊपर। और वो भी नहीं करना है अगर तो फिर आप स्टिकर्स का यूज़ कर सकते हो। बस आप बैकग्राउंड पेंट कर लो और स्टिकर्स पेस्ट करके मेकओवर दे लो चार्जर को। जो भी पैटर्न आप क्रिएट कर रहे हो वो चारों साइड्स पे कर लो। और जैसा कि मैं 3D outliner work कर रही हूँ तो चारों साइड्स बाकी साइड्स पे करते वक्त ये ध्यान रखना है कि जो हम पहले साइड्स पे कर चुके हैं उसका वर्क हमारा बिगड़े नहीं। और अगर होल्ड करने में दिक्कत हो रही है तो आप एक साइड का ड्राई हो जाने दो, उसके बाद सेकंड साइड पे, फिर थर्ड साइड पे वर्क करो, ड्राई होते जाए उसके बाद। और थोड़ा सा जो वैकेंट स्पेस था वहाँ पे डॉट से फिल कर ली हूँ जिससे जो स्पेस है वो वैकेंट ना लगे। सो बातों बातों में हमारा पुराना चार्जर एकदम नया हो गया है और ये एकदम क्विक सा DIY है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिए। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay tuned and take care. Bye bye.